कभी वो सीएम सुधार सेल के डायरेक्टर होने के नाते अपने निरीक्षणों के चलते खबरों में आ जाता है, तो कभी वो अपने गानों के खातिर सुर्खियों में रहता है। आजकल खबरों में ये rocky mittal बहुत छाए हुए हैं। आखिर है कौन ये? मोदी भक्त rocky mittal आजकल अपने गानों के कारण चर्चा में नहीं है, बल्कि वो तो इस कारण चर्चा में है क्योंकि वो बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। बीजेपी में रहते हुए इस हरियाणा के मशहूर सिंगर ने कई गाने गाए हैं। जिस rocky mittal ने 14 साल तक बीजेपी में रहते हुए राहुल गांधी और कांग्रेस के खिलाफ कई अपमानजनक गाने गाए, उसी rocky mittal ने अपने पुराने विवादित गानों के लिए एक नया गाना गाकर राहुल गांधी से माफी भी मांगी। जय भगवान मित्तल के नाम से भी जाने जाने वाले rocky mittal ने खुद को कई बार मोदी भक्त के तौर पर पेश किया है। साथ ही इनके फेसबुक कवर पर मोदी के साथ इनकी तस्वीर भी थी। वर्ष 2014 में पीएम मोदी के लिए गाने गाकर फेमस हुए सिंगर रॉकी को हरियाणा सरकार द्वारा सूचना एवं जनसंपर्क विभाग की पब्लिसिटी सेल का चेयरमैन नियुक्त किया गया था। रॉकी का पीएम बनेगा नरेंद्र मोदी गाना एक समय बहुत फेमस हुआ था। यह गाना वो पीएम नरेंद्र मोदी की हर रैली में गाता था। लोकसभा और हरियाणा विधानसभा में भाजपा की जीत के बाद हरियाणा सरकार ने rocky mittal को एक और सुधार सेल का चेयरमैन बनाया था। सुधार सेल का चेयरमैन बनते ही रॉकी कहीं भी छापेमारी करने पहुंच जाता था। एक बार छापेमारी के दौरान महिला अध्यापक से उसकी जमकर बहस हुई थी, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुआ था। रॉकी ने 2019 चुनाव में कांग्रेस, राहुल गांधी, सोनिया गांधी और हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर विवादित गाने बनाए थे, जिसकी वजह से वो काफी चर्चा में भी रहे। इसके अलावा रॉकी जेल भी जा चुका है। दरअसल मार्च 2021 में उसे पुलिस ने इसलिए गिरफ्तार किया क्योंकि साल 2015 में उसने कैथल में एक विरोध प्रदर्शन के दौरान एक जज के साथ कथित तौर पर दुर्व्यवहार और मारपीट की थी, पर बाद में उसे जमानत मिल गई थी। अब 1 अगस्त को बीजेपी छोड़ने के बाद रॉकी ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है। जब वो कांग्रेस की सदस्यता ले रहा था तब उस समय मंच पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रणदीप सुरजेवाला भी मौजूद थे। इस मौके पर कांग्रेस के सीनियर नेताओं ने रॉकी का पार्टी में स्वागत किया। जब रॉकी से बीजेपी छोड़ने का कारण पूछा गया तो उसका ये बोलना था कि इतने सालों तक भाजपा के लिए काम करने के बावजूद उसे जेल भेजा गया और उसके साथ गलत व्यवहार किया। यही कारण है कि उसने बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में शामिल होने का फैसला लिया है। यही नहीं, भाजपा के पूर्व सदस्य और हरियाणा के विशेष प्रचार प्रकोष्ठ के अध्यक्ष rocky mittal ने भाजपा पर दुर्व्यवहार का आरोप भी लगाया है। मित्तल ने दावा किया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सहित भाजपा और उसके नेताओं के लिए 200 से अधिक गाने लिखने के बावजूद पार्टी ने उसके योगदान को नजरअंदाज किया और पिछले 4 वर्षों में उन्हें झूठे मामलों में फंसाया।
यही कारण है कि उसने पार्टी बदलने का फैसला किया है। ये उसी rocky mittal के बोल थे जिसने जब 2014 में बीजेपी की सरकार आई थी तब बीस हजार लोगों के लिए शानदार दावत तो रखी ही थी, साथ ही चुनाव के दौरान नरेंद्र मोदी के लिए 40 गाने भी लिखे थे और तो और खुद अपने पैसों से इन गानों की 3 लाख सीडी भी बांटी थी। अब तो rocky mittal ने अपने सुर ही बदल लिए हैं। उसने न सिर्फ कांग्रेस नेताओं को निशाना बनाने वाले अपने पिछले गीतों पर खेद व्यक्त किया और स्वीकार किया कि उनकी भाषा अन्यायपूर्ण थी, रॉकी ने खुद राहुल गांधी से माफी मांगने के लिए एक खास गाना भी बनाया है। कांग्रेस और नेता प्रतिपक्ष से माफी मांगने के लिए तो रॉकी ने गाना लिख लिया, पर अब देखने वाली बात यह होगी कि बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ आपत्तिजनक गाने वो खुद कैसे लिखेगा।